हेलो फ्रेंड्स, आज के एपिसोड में शरीर में कफ संतुलन के बिगड़ जाने के लक्षण बताने वाले स्वप्न संकेत के बारे में बताया गया है। हमारे चैनल पर भिन्न भिन्न प्रकार के स्वप्न फल की जानकारी दी गई है, जिनसे दर्शकगण को अलग अलग तरह से लाभ मिलता रहा है। मानव शरीर भी एक संयुक्त इकाई है, जिसके अंदर तरह तरह के पाए जाने वाले पदार्थ एवं रसायनों का संतुलन जरूरी है। कई बार कुछ चिकित्सा पद्धतियों में मानव स्वास्थ्य की जानकारी रोगी से स्वप्न को पूछ कर की जाती है। आज के वीडियो में कफ की स्थिति बिगड़ जाने पर स्वप्न देखने वाले को भिन्न भिन्न चीज़ें दिखने लगती हैं। आइए ऐसी चीज़ों के बारे में जानकारी करें। हमारा यह स्थूल शरीर त्रिदोष युक्त है। त्रिदोष में वात, पित्त, कफ आते हैं और किसी कारण से शरीर के अंदर कफ का संतुलन बिगड़ जाए या कफ कुपित हो जाए तो उससे संबंधित बीमारियां उत्पन्न होने लगती हैं, जिसके लक्षण स्वप्न के माध्यम से जाने जा सकते हैं। जब ऋतु या मौसम के अनुसार कफ की शिथिलता हो जाती है तो व्यक्ति जलाशय अर्थात पानी से भरी हुई तालाब, लंबी चौड़ी नदियाँ, कमल के फूल, सरोवर या बिलोर जैसे स्वच्छ मकान, चांद तारे, बादल, मधुर रस वाली वस्तुएं, फल, घी, यज्ञ करने की सामग्री, यज्ञ मंडप, सजी धजी सुंदर श्वेत वस्त्र पहने स्त्रियां या सफ़ेद फूल देख सकता है। यहाँ एक बात साफ साफ समझने की ज़रूरत है कि कफ सद्गुण का प्रतीक होता है, इसलिए सात्विक स्वप्न के लक्षण स्वप्न देखने वाले के सामने प्रकट हो सकते हैं। आज के एपिसोड में इतना ही। Thank you.